दोस्तों Monday के लिए एक बड़ा अपडेट आ रहा है, इंडिकेटर भी बताऊंगा जहां पे आपको Monday पे फोकस करना है और अगले हफ्ते फोकस करना है। तो बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है, द गार्जियन पे जाके आप देख सकते हैं। और यहां पे जो इंटरेस्ट रेट है वो कहीं से भी कोई आशा भी नहीं करनी है कि वो कट के लिए कोई वर्क होगा। लाइक मार्च वाला जो इंटरेस्ट रेट दिमाग में है सभी stock market के, देखिएगा ग्लोबल stock market इन्वेस्टर और ट्रेडर के लिए। तो अगर आप यहां पे देखेंगे तो पूरी तरीके से hopes fades for the cut in interest rate for the industrialised nations. तो अगर आप देखेंगे इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन ही सबसे ज्यादा रेवेन्यू, सबसे ज्यादा पैसा, सबसे ज्यादा देखिएगा import consumption of luxurious item करते हैं। तो अगर यहां पे ये पर्टिकुलर नेशन जो हैं वो अगर किसी सेंट्रल बैंक की कोई पर्टिकुलर पॉलिसी को फॉलो कर रहे होते हैं तो वैसा ही डेवलपिंग नेशन उनको फॉलो करते हैं, या आपने इतिहास में देखा होगा। तो यहां पे देखिएगा जो फेड है, फेड की मीटिंग तो आपको पता ही है, लेकिन यहां पे फेड के साथ जो सब लोग आशा लगाए हुए हैं कि जो रेट कट है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है, जो रेट कट है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। तो वो आशा लोग अगर ईसीबी के साथ लगाएं तो ईसीबी ने पूरी तरीके से क्लैरिफिकेशन दे दिया है। और क्लैरिफिकेशन में अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं ईसीबी से स्टॉक ऑन रिडक्शन प्रीमेच्योर, यानी कि अगर आप कट की एक्सपेक्टेशन कर रहे हो तो अभी आप सही तरीके से मैच्योर नहीं हुए हो। And Bank of England could delay change until the summers. तो आप देख सकते हैं कि अब ईसीबी इसलिए भी इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि यहां पे जो पर्टिकुलर पॉलिसी चलती है वो 20 नेशंस ऑफ यूरोजोन पूरी तरीके से फॉलो करते हैं। मतलब एक तरीके से प्रतिछाया रहती है, इनका जो, अ, यहाँ पे डोमिनेंस है वो ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं तो जो भी प्रॉस्पेक्ट हैं early interest rate cut this year across leading industrialised nations received a blow on Thursday. तो अगर आप देखेंगे फ्राइडे को हमारा मार्केट बंद था after figure showed that US economy grew at a faster pace than expected. तो अगर आप देखेंगे काफी तेजी से यूएस इकोनॉमी यहां पे फ्लो कर रही है। यूएस इकोनॉमी क्या कर रही है, जंप कर रही है। और यहां पे जीडीपी के जो आंकड़े हैं वो 3.3% आए हैं।
तो अगर आप देखेंगे जो ये पर्टिकुलर स्ट्रॉन्ग फोरकास्ट है और जो एक्चुअल डेटा है वो ये शो कर रहा है कि अगर फेड ने या फिर ईसीबी ने कहीं पर भी इंटरेस्ट रेट को कट किया तो ये पर्टिकुलर आंकड़ा और तेजी से बढ़ता जा सकता है। तो आप देख सकते हैं while European Central Bank hinted delay to the first cut in the cost of borrowing. तो अगर आप देखेंगे ईसीबी ने तो साफ-साफ कह दिया है कि यहां पे डिले होगा, लेकिन अभी यूएस क्या कहेगा ये नेक्स्ट पर्टिकुलर देखिएगा वीक में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं क्योंकि डेटा आ चुका है और अब उसका रिएक्शन आपको अगले हफ्ते देखने को मिलेगा, अगले हफ्ते बजट भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें stock market को इंपैक्ट करेंगी। तो आप देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है और यूके इकॉनमी देखिएगा to give the Bank of England which meets next week to decide. अब यूके का भी देखिएगा आपको डेटा देखने को मिलेगा और वो अपना मूव डिसाइड करेंगे इंटरेस्ट रेट का कि वो होल्ड कब तक करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि ईसीबी जो कहता है वहीं पे ज़्यादातर कहते नहीं, डोमिनेंस उन्हीं की है, तो वही चीज़ आपको होते हुए देखने को मिलेगी। तो जो एक्सपेक्टेशन ऑफ रेट कट है वो शायद आपको अगले हफ्ते यहां पे सपने थोड़े से टूटते हुए देखने को मिल सकते हैं, according to the Christine Lagarde, जो ईसीबी की देखिएगा गवर्नर हैं, प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट ऑफ ईसीबी हैं, और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि यहां पे कोई डिस्कशन रेट कट को लेकर नहीं हो रहा है, कोई भी डिस्कशन नहीं हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि यहां पे कितनी बड़ी बात बता दी है उन्होंने। और पूरी तरीके से यूरोजोन का डेटा देखा जा रहा है, उसके हिसाब से ही इन्फ्लेशन पे कंट्रोल किया जा रहा है। जर्मनी देखिएगा हैज फॉलन इनटू रिसेशन, अगर आप देखेंगे यहाँ पे जर्मनी रिसेशन में आ चुका है, फ्रांस में काफ़ी स्ट्रगल देखने को मिल रहा है। और इस पर्टिकुलर अपडेट के बाद आप देखेंगे तो जितना भी बॉन्ड मार्केट है वो नेक्स्ट वीक आपको भागता हुआ देखने को मिलेगा, जिसका इंपैक्ट ऊपर के लेवल से आपको देखने को मिल सकता है। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.